हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग का मेरी एक और इस नई वीडियो में। दोस्तों आप लोग देख रहे हैं मेरा चैनल Apex Zone, और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं ज़रूर से सब्सक्राइब बटन क्लिक करके बेल आइकन क्लिक करके ऑल ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों आज की वीडियो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा आपके लिए इंटरेस्टिंग टॉपिक लाया हूँ, जो कि अभी मतलब कि ये दो तरफा की अभी कम्युनिटी बन गई है। एक है Apex Legends Mobile की TPP वाली, एक है FPP वाली। पर यहाँ पर ज़्यादातर लोग अभी FPP पसंद करते हैं। और दोस्तों सच बताऊँ यार, मेरे को ना कोई कॉन्टेंट ही नहीं मिल रहा था। मैं आप देखते हैं मैं रोज़ ही वीडियो डालता हूँ, पर मुझे ही पता है मैं कैसे डालता हूँ। कुछ भी कंटेंट लेके आता हूँ, पर आपके लिए एक अच्छा वैल्यूएबल कंटेंट ही लाता हूँ। तो ज़रूर से सब्सक्राइब करना मत भूलना, और डिस्क्रिप्शन में मेरे Discord server की लिंक ज्वाइन कर लेना। तो दोस्तों आज बात करेंगे Apex Legends Mobile के TPP और FPP की। तो दोस्तों यहाँ पर मैं जानता हूँ बहुत ज़्यादा जो Apex Legends Mobile के रियल लवर्स होंगे उनको यहाँ पर FPP ही पसंद होगा। TPP बहुत ही वियर्ड लगता है देखने में। यार मैं सच बताऊँ तो मैं भी FPP वालों के ही साइड हूँ, क्योंकि सच्ची में यार इसका ये गेम ना TPP में जचता नहीं है, मतलब जस्टिफाई नहीं करता ये गेम TPP में। पर मैं आपको इसका रीज़न बताता हूँ। रिस्पॉन एंटरटेनमेंट यहाँ पर बहुत चालाक है, क्योंकि उसे पता है जब इस गेम को इन्होंने इंडिया में लॉन्च किया था तो उनका मेन फोकस यही था कि हम लोग, इन लोगों ने जो TPP दिया, इनको पता है जो एशिया रीजन है वहाँ पर TPP गेम ज़्यादा खेले जाते हैं, जैसे कि पबजी मोबाइल हो गया, फ्री फायर हो गया, कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल हो गया। आपको पता है कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल भी एक FPP बेस्ड गेम है, फिर भी लोग उसका बैटल रॉयल ऑलमोस्ट सारे नाइन्टी परसेंट लोग उसका बैटल रॉयल TPP में खेलते हैं। तो दोस्तों ऐसा इसीलिए है। और यहाँ पर आपको पता होगा जो Apex Legends Mobile है, आपको मतलब मैंने बहुत लोगों से यहाँ पर पूछा है, जिन मेरे पास तो ऑब्वियसली बीटा है नहीं अभी, मुझे मिला नहीं था, तो जिन जिन लोगों को मिला मैंने उनसे रिव्यू लिया भाई कि आप जब FPP में मैचिंग करते हो तो आपकी मैचिंग जल्दी होती है कि लेट होती है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं शॉक हो गया आंसर सुन के। उन्होंने कहा कि यार FPP में बहुत ही ज़्यादा लेट मैचिंग होती है और यहाँ पर TPP में बहुत ही जल्दी हो जाती है, और TPP में हमें रियल प्लेयर ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों अभी मैं समझ सकता हूँ कि ज़्यादातर लोग अभी यहाँ पर TPP खेल रहे हैं, तो मेरे को पता नहीं इसका रीज़न क्या है। दोस्तों TPP अभी उन्हीं लोगों को पसंद आने वाला है कि जो कि यहाँ पर PUBG mobile, call of duty mobile और फ्री फायर से यहाँ पर आए हैं। पर यहाँ पर जो रियल Apex Legends के फैंस हैं वो यहाँ पर FPP को ही पसंद करते हैं। और यहाँ पर मैं आपको ना डिस्क्रिप्शन में ट्विटर हैंडल की लिंक दूंगा, Apex Legends का एक पेज है Apex Legends Mobile का, तो वहाँ पर उन्होंने पूछा था कि अगर रिस्पॉन को आप कुछ इस गेम से रिमूव करने को बोलो तो क्या रिमूव करोगे। यार मैक्सिमम पब्लिक यहाँ पर यही बोल रही थी कि इस गेम से आप TPP को रिमूव करो, क्योंकि ये गेम TPP में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो दोस्तों ये देखो सबके अलग अलग ओपिनियंस होते हैं, जो जिस गेम से आया है, जो जिस गेम से कंफर्टेबल है वो वही खेलेगा। और अगर रिस्पॉन इस गेम से TPP को हटा देती है तो यहाँ पर उन्हें बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो पबजी मोबाइल और कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल और फ्री फायर से जो प्लेयर्स आएंगे, अगर उन्हें वो मजबूर करेंगे FPP में खेलने में तो ऑब्वियसली कुछ दिन खेलेंगे फिर उस गेम को छोड़ देंगे और अपनी पुरानी गेम्स में वापस चले आएंगे, और जो इनकी गेम के लिए बहुत बड़ा लॉस यहाँ पर साबित हो सकता है। तो इसी के लिए यहाँ पर EA और रिस्पॉन ने यहाँ पर TPP को Apex Legends Mobile के अंदर इंट्रोड्यूस किया है। तो यही थी दोस्तों आज की वीडियो। वीडियो पसंद आई हो लाइक करना, और यहाँ पर चैनल पर नया आया ज़रूर से सब्सक्राइब करना। यार बहुत मेहनत लगती है कंटेंट बनाने में, बिल्कुल से कुछ कंटेंट मिलता नहीं, फिर भी आपके लिए यहाँ पर रोज़ वीडियो आती है। ज़रूर से सब्सक्राइब करना, बेल आइकन क्लिक करना, ऑल पे ऑप्शन कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रॉम Apex Zone.